नमस्कार। आज हम बात करेंगे जॉर्ज ऑरवेल के वर्क Animal Farm की। Animal Farm एक नॉवल से थोड़ा छोटा है तो आप उसको नॉवेला या नॉवेलेट कह सकते हैं। पहले हम देखेंगे इसके कैरेक्टर्स, फिर इसकी समरी डिस्कस करेंगे। तो इसमें दो टाइप के कैरेक्टर्स हैं, कुछ ह्यूमन कैरेक्टर्स हैं और कुछ एनिमल्स हैं। ह्यूमन कैरेक्टर्स को हम देखते हैं। पहला है इसमें मिस्टर जोन्स, जो कि ओनर हैं मैनर फार्म के। जो फार्म है उस, वो मैनर फार्म है, Animal Farm उसका नाम बाद में होता है। दूसरा ह्यूमन कैरेक्टर है मिस्टर पिल्किंगटन। ये ओनर हैं, owner of a neighbouring farm named Foxwood Farm. तो पास में एक और फार्म है जिसका नाम है फॉक्सवुड फार्म, उसके ओनर हैं मिस्टर पिल्किंगटन। तीसरा ह्यूमन कैरेक्टर मिस्टर फ्रेडरिक, ये हैं ओनर ऑफ पिंचफील्ड फार्म। और चौथा ह्यूमन कैरेक्टर है मिस्टर विम्पर, ये एक सॉलिसिटर हैं engaged by Napoleon of Animal Farm as an intermediary between himself and human beings. तो मिस्टर विम्पर एक सॉलिसिटर हैं, आप कह सकते हैं एक वकील हैं, एंगेज्ड बाय नेपोलियन, जिनको नेपोलियन के द्वारा रखा जाता है, जो कि Animal Farm का रूलर बनता है बाद में, एज एन इंटरमीडियरी। इंटरमीडियरी आप कह सकते हैं बिचौलिया, एक broker between himself and human beings. फिर आते हैं एनिमल कैरेक्टर्स पर, जिनमें पहला एनिमल कैरेक्टर है मेजर। वो एक बूढ़ा बोर है, एन ओल्ड बोर, एक बूढ़ा सुअर है। Napoleon, one of the leading pigs on Animal Farm, ये एक मुख्य सुअर है Animal Farm पर। इसके बाद है Snowball, another prominent pig who is intelligent and inventive. ये एक और महत्वपूर्ण सुअर है जो कि इंटेलिजेंट है और बड़ा आविष्कारक है, नए नए काम सोचता है, बहुत इनोवेटिव है वो। और चौथा करेक्टर है Squealer, the third important pig who defends the policies of Napoleon. ये तीसरा इंपॉर्टेंट सुअर है जो कि नेपोलियन की पॉलिसीज को डिफेंड करता है। फिर है Boxer, a horse who says I will work harder and Napoleon is always right. Boxer एक घोड़ा है जो हमेशा ये बोलता है कि मैं सबसे ज़्यादा, मैं और ज़्यादा कठोर काम करूँगा, और दूसरा सेंटेंस वो बोलता है कि नेपोलियन हमेशा सही होता है। फिर है क्लोवर, ये एक फीमेल हॉर्स है। म्यूरियल है, ये एक वाइट गोट है, एक सफ़ेद बकरी है।
Benjamin a donkey who hardly ever laughs. Benjamin एक गधा है जो मुश्किल से ही कभी हंसता है। Molly a white mare wearing red ribbons. Molly एक सफ़ेद घोड़ी है जिसको कि लाल फीते बांधना बहुत पसंद है। फिर है जैसी और ब्लूबेल, ये बिचेस हैं, फीमेल डॉग हैं जो कि कुछ पिल्लों को जन्म देती हैं और वो पिल्ले पालता है नेपोलियन। पिंचर एक डॉग है, मोसेस एक रेवन है, एक कौआ है और इनके अलावा भी वहाँ बहुत सारी भेड़ें हैं, कबूतर हैं, गायें हैं और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनके के नाम नहीं दिए हुए हैं नॉवल में, नाम केवल इनके दिए हुए हैं। तो यदि हम इनकी स्टोरी, इस नॉवल की कहानी डिस्कस करें तो ये कहानी है एक मैनर फार्म की जो कि मिस्टर जोन्स का है। मिस्टर जोन्स बहुत शराब पीते हैं, अपने में मस्त रहते हैं और जानवरों के खाने पीने पर ध्यान नहीं देते, उनको समय से खाना नहीं देते, काम बहुत लेते हैं। तो जानवरों में एक रोष पैदा हो जाता है, उनके खिलाफ, मिस्टर जोन्स के खिलाफ जानवर खड़े हो जाते हैं और इस विरोध का आगाज करता है मेजर। जब हमने ये कैरेक्टर्स डिस्कस किए थे तो उसमें जो कैरेक्टर था जिसका नाम था मेजर, ये एक बूढ़ा सुअर है, ये आगाज करता है विद्रोह का। वो एक सभा बुलाता है जानवरों की और कहता है कि हम इतना काम करते हैं और जबकि इस फार्म का मालिक मिस्टर जोन्स है, वो शराब पीता है, अपने में मस्त रहता है, हमें खाना भी नहीं देता टाइम से, तो हमें उसके खिलाफ विद्रोह करना चाहिए। सारे जानवरों की सभा में मेजर ये प्रस्ताव रखता है। ये प्रस्ताव सभी जानवरों को पसंद आता है और वो विद्रोह करने के लिए तैयार होते हैं, लेकिन तीन दिन बाद मेजर की मृत्यु हो जाती है, इस सभा के तीन दिन बाद। उसके बाद भी, उसकी मृत्यु के बाद भी जो उसका आइडिया है, जो उसका कंसेप्ट है, वो काम करता है और जानवर विद्रोह करते हैं। और इस विद्रोह को लीड करते हैं नेपोलियन और ये स्नोबॉल।
सभी जानवर मिस्टर जोन्स के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और मिस्टर जोन्स को इस फार्म से भगा देते हैं। अब जो कि मैनर फार्म नाम था फार्म का, उसका नाम बदलकर Animal Farm कर दिया जाता है। और अब जानवर कहते हैं कि अब हमारा राज है, अब इस फार्म के मालिक हम हैं। लेकिन शासन की आवश्यकता तो फिर भी है। अब अब शासन किसका हो? तो जो नेता चुना जाता है वो नेपोलियन और स्नोबॉल को। ये दोनों सुअर हैं, इनको नेता चुना जाता है Animal Farm का कि ये राज करेंगे, ये रूलर होंगे। इनमें जो स्नोबॉल है ये पढ़ा लिखा है, इंटेलिजेंट है, बड़ा इनोवेटिव है, नए नए काम करता है ये। तो ये एक प्रस्ताव रखता है कि Animal Farm में एक विंड मिल लगाई जाए, पवन चक्की लगाई जाए, जिससे जानवरों का काम आसान हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और आ, मुझे बताना है कि जब ये क्रांति होती है तो सेवन कमांडमेंट्स और दिए जाते हैं, सेवन रूल्स जानवरों के व्यवहार के। जैसे कि कोई भी नया देश आज़ाद होता है तो उसका एक कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, एक संविधान बनता है, उसी तरीके से ये इनके भी seven rules, seven commandments decide होते हैं कि इनके अनुसार सरकार चलेगी। तो अच्छा, जब ये स्नोबॉल की हम बात कर रहे थे, ये कहता है कि एक पवन चक्की लगाई जाए, आइडिया बहुत अच्छा है, लेकिन इसका जो आइडिया है ये नेपोलियन को पसंद नहीं आता। नेपोलियन ईर्ष्यालु किस्म का है और वो इस स्नोबॉल की पॉपुलैरिटी से ईर्ष्या रखता है और वो षड्यंत्र रचता है और षड्यंत्र के तहत स्नोबॉल को Animal Farm से बाहर भगा देता है। ये जो स्क्वीलर की हम बात कर रहे थे, स्क्वीलर जो कि थर्ड इंपॉर्टेंट पिग है, वो नेपोलियन की सारी पॉलिसीज का समर्थन करता है। वो एक तरीके से माउथ पीस है नेपोलियन का। अब इस Animal Farm का एकमात्र शासक बन जाता है नेपोलियन। बॉक्सर है जो कि मेहनत करता रहता है पूरे टाइम, ये एक बहुत मेहनती घोड़ा है। ये मेहनत करते करते बीमार हो जाता है और जब ये बहुत बीमार हो जाता है तो इसको आ, ले जाने के लिए एक गाड़ी आती है जो कि नेपोलियन ने मंगाई होती है और नेपोलियन कहता है कि क्योंकि बॉक्सर बीमार है तो उसको हम हॉस्पिटल भेज रहे हैं इलाज के लिए। लेकिन उस गाड़ी पर तो एक बूचर हाउस का नाम लिखा है, ये देख लेता है बेंजामिन। और वो इस बात की शिकायत करता है। तो स्क्वीलर ये कहता है कि हम बॉक्सर को बूचड़ खाने नहीं भेज रहे हम उसको हॉस्पिटल ही भेज रहे हैं। ये गाड़ी बूचड़ खाने की है जो कि हॉस्पिटल ने ले ली है। अभी हॉस्पिटल अपना इस पर पेंट नहीं करा पाया है और अपना नाम नहीं लिखवा पाया है, लेकिन बॉक्सर को हम हॉस्पिटल ही भेज रहे हैं, जो कि एक षड्यंत्र है। नेपोलियन ने बॉक्सर की सारी वफादारी भूलकर उसको बूचड़ खाने को ही बेच दिया है। धीरे धीरे सारी चीज़ें आप देखेंगे कि जो स्थिति थी जानवरों की मिस्टर जोन्स के टाइम, वही स्थिति लगभग रहती है। जो जानवर जितना काम कर रहा है वो उतना ही काम करता है। अभी भी बॉक्सर उतनी मेहनत मिस्टर जोन्स के टाइम पर करता था, उतनी ही मेहनत अभी भी करता है। और भी जितने जानवर हैं, गायें पहले भी दूध देती थीं, अभी भी दूध देती हैं, और उनका दूध पहले मिस्टर जोन्स पीते थे और बेच लेते थे। अब वही काम ये इस जो नेपोलियन है वो कर रहा है, जो सुअर हैं जो कि सत्ता में हैं वो कर रहे हैं। मुर्गियां अंडे देती हैं, उनके अंडे पहले मिस्टर जोन्स खाते थे और बेच लेते थे, अब उनके अंडे सुअर खाते हैं और बेच लेते हैं। तो जानवरों की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं आता, वो जैसी स्थिति उनकी मिस्टर जोन्स के टाइम थी वैसी ही स्थिति उनकी अब रहती है। और जो सेवन कमांडमेंट्स दिए गए थे जब ये क्रांति हुई थी मैनर फार्म पर, तो उन सेवन कमांडमेंट्स में भी अब सुअर अपने हिसाब से परिवर्तन कर लेते हैं अपनी सुविधा के अनुसार। जैसे कि एक कमांडमेंट था कि कोई भी जानवर बिस्तर पर नहीं सोएगा, क्योंकि ह्यूमन बीइंग्स बिस्तर पर सोते हैं और हम क्योंकि जानवर हैं, हम जानवरों की तरह ज़मीन पर सोएंगे, कोई भी जानवर बिस्तर पर नहीं सोएगा। लेकिन अब उस कमांडमेंट में सुधार कर लिया जाता है कि कोई भी जानवर बिस्तर पर चादर बिछाकर नहीं सोएगा, क्योंकि सुअर लोगों को अब बिस्तर पर सोना अच्छा लगता है और वो बिस्तर पर ही सोते हैं, तो इसमें परिवर्तन हो जाता है। एक कमांडमेंट था कि कोई भी जानवर शराब नहीं पिएगा। अब इस कमांडमेंट में भी परिवर्तन कर लिया जाता है कि कोई भी जानवर ज़्यादा शराब नहीं पिएगा, क्योंकि जो पिग्स हैं जो सत्ता में हैं उनको शराब पीना अच्छा लगता है और वो शराब पीने लगे हैं। इस तरीके से सारे कमांडमेंट्स में वो अपने हिसाब से परिवर्तन कर लेते हैं।
अब वो धीरे धीरे जानवरों इंसानों के साथ व्यापार भी शुरू कर देते हैं। जो दूसरे फार्म के ये लोग थे, ओनर्स थे, मिस्टर पिल्किंगटन, फ्रेडरिक, तो इन लोगों के साथ वो अपना व्यापार भी शुरू कर देते हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि जो व्यवहार मिस्टर जोन्स कर रहे थे वही सब कुछ ये नए सत्ताधारी भी करना शुरू कर देते हैं। एक दिन अब वो जो सुअर हैं वो दो टांगों पर भी चलना शुरू कर देते हैं, जबकि Animal Farm में जो एक नारा तैयार किया गया था, एक स्लोगन तैयार किया गया था, उसमें कहा गया था four legs good, two legs bad. लेकिन अब ये जो पिग्स हैं, सुअर हैं, वो दो टांगों पर चलना भी सीख लेते हैं, इंसानों की तरह कपड़े पहनना सीख लेते हैं, इंसानों की तरह शराब पीते हैं, ताश खेलते हैं, सारी आदतें उनमें इंसानों की ही आ जाती हैं। एक दिन सारे जानवर देख रहे हैं कि जो सुअर हैं वो इंसानों के साथ ताश खेल रहे हैं और जब वो झांक रहे होते हैं तो उनको दिखता है कि इंसानों की और सुअरों की शक्ल में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, वो उनको एक जैसे दिखने लगते हैं, उनमें कोई भेद नहीं होता है। तो ये स्टोरी थी। बेसिकली इसमें जॉर्ज ऑरवेल जो कहना चाहता है कि सत्ता कोई भी हो, किसी की भी हो, लेकिन जो जनता की परिस्थितियाँ हैं उसमें ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता है। ये जो नॉवेल है ये एक सटायर है। रूस में जो बोल्शेविक क्रांति हुई थी सन 1917 में रूस में क्रांति हुई थी, जार निकोलस सेकंड को हटाकर सोशलिस्ट या आप कहिए कम्युनिस्ट सत्ता में आए थे, बोल्शेविक क्रांति हुई थी। और जो परिस्थितियाँ जनता की थी, जनता को ये सपना दिखाया गया कि उनकी परिस्थितियाँ बदल जाएँगी, वो अपने देश की प्रॉपर्टी के मालिक होंगे, सारे संसाधनों के मालिक जनता होगी। लेकिन क्रांति के बाद जो लोग सत्ताधारी हुए, जिनमें कि स्टालिन प्रमुख हैं और जो नेपोलियन हैं वो सिंबॉलिक है स्टालिन का, तो जनता की परिस्थितियों में कोई परिवर्तन नहीं आया नई सत्ता आने पर भी। ये एक तो ये एक Allegory है, ये एक सिंबॉलिकल नॉवेल है, ये एक सटायर है रूस की बोल्शेविक रिवॉल्यूशन पर। और अब हम एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है उसको डिस्कस कर लेते हैं। ये क्वेश्चन कई बार आया है एग्जाम में, discuss Animal Farm as an allegory.
Animal Farm as an allegory, a satirical allegory, ये आप हेडिंग डाल सकते हैं। Animal Farm by George Orwell is a satirical allegory, यानी कि Animal Farm जो जॉर्ज ऑरवेल ने लिखा है वो एक सटायरिकल एलेगरी है। सटायर व्यंग होता है और एलेगरी होती है एक ऐसी कहानी जिसका टेक्सुअल मीनिंग कुछ और हो जाता है और कंटेक्चुअल मीनिंग कुछ और होता है। जहाँ जो पात्र दिखाई देते हैं वो सिंबल्स होते हैं, वो वास्तव में वो वही पात्र नहीं होते बल्कि वो कुछ और पात्रों को ही सिंबलाइज कर रहे होते हैं। जैसे कि Animal Farm में जो एनिमल्स हैं वो हिस्ट्री के कुछ कैरेक्टर्स को सिंबलाइज करते हैं। तो Animal Farm by George Orwell is a satirical allegory of Soviet totalitarianism. Soviet रूस में जो बोल्शेविक क्रांति हुई थी और उसके बाद जो स्टेलिन का राज आया, स्टेलिन का रूल जो आया वो टोटलिटेरियनिज्म था, यानी अधिनायकवाद आप इसको कह सकते हैं। It reflects the events leading up to and during the Stalin era. It reflects means ये दिखाता है, जो ये नॉवेल है Animal Farm, ये दिखाता है the events, घटनाएँ, leading up to and during the Stalin era, वो जो घटनाएँ स्टेलिन एरा तक ले गईं और उसके दौरान जो घटनाएँ हुई स्टेलिन के टाइम में जो घटनाएँ हुई रूस में, उनको ये दर्शाता है। The satire in the novel is not of Marxism or of Lenin's revolution but of the corruption that occurred later during the Stalin's regime. तो जो सटायर है इस नॉवेल में वो मार्क्सिज्म पर सटायर नहीं है, यानी मार्क्सिज्म तो अपने आप में एक अच्छा सिद्धांत था। कार्ल मार्क्स ने जो दास कैपिटल लिखा और उसमें जो साम्यवाद का सिद्धांत दिया वो तो एक बहुत अच्छा सिद्धांत है अगर ईमानदारी से लागू हो सके तो। उसका ऊपर सटायर नहीं है इस किताब में, उसको तो हम आ, उस पर क्वेश्चन नहीं उठा सकते। अगर वो ईमानदारी से लागू किया जा सके किसी भी समाज में तो वो समाज के लिए बहुत लाभदायक है। आ, लेकिन आ, जो सटायर है वो स्टेलिन के रेजीम पर है। तो the satire in the novel is not of Marxism. तो जो सटायर है, जो व्यंग है इस नॉवल में, वो मार्क्सिज्म पर नहीं है, मार्क्सवाद पर नहीं है, और ऑफ लेनिन्स रिवॉल्यूशन या फिर लेनिन की क्रांति पर भी नहीं है, क्योंकि जो क्रांति हुई थी उसके, उसका जो सोच थी, उसके जो आइडियल्स थे वो तो अच्छे थे, अच्छी सोच के साथ वो क्रांति की गई थी, लेकिन उसका परिणाम अच्छा नहीं निकला। बट ऑफ द करप्शन, लेकिन जो सटायर है वो किस पर है? करप्शन पर है।
That occurred जो कि हुआ लेटर बाद में during the Stalin's regime Stalin के शासन के दौरान। ऑरवेल स्ट्रांगली कंडेम्ड ऑरवेल बहुत कड़ाई से कंडेम करता है, आलोचना करता है स्टेलिन स्टेलिन की। ऑरवेल ने अपने टाइम में मतलब आलोचना की थी स्टेलिन की। When he saw जब उसने देखा स्टेलिनिस्ट करप्शन स्टेलिन का corruption of the original socialist ideals जो ओरिजिनल सोशलिस्ट आइडियाज़ थे, जो वास्तविक सामाजिक विचारधारा थी, उस विचारधारा को जब बिगड़ते हुए देखा, उसको जब करप्ट होते हुए देखा, उसका जब पतन देखा ऑरवेल ने तो उसने स्टेलिन की आलोचना की थी। The failure of animalism corresponds to that of socialism. The failure यानी असफलता ऑफ़ एनिमलिज्म, जो शासन स्थापित हुआ इस मैनर फार्म को बदल के Animal Farm कर दिया गया और जो जिस शासन की स्थापना की गई उसको एनिमलिज्म कहा गया। ऐसे ही जो सोवियत रूस में जार शाही को हटाया गया, जार निकोलस सेकंड को हटाकर सोशलिज्म की स्थापना की गई बोल्शेविक क्रांति के द्वारा, तो उसका फेल्योर और एनिमलिज्म का फेल्योर वो एक दूसरे से करेस्पॉन्ड करते हैं, एक दूसरे से साम्यता रखते हैं। The failure of animalism यानी एनिमलिज्म की असफलता करेस्पॉन्ड्स वो साम्यता रखती है टू that of socialism समाजवाद के असफलता से इन द सोवियत यूनियन जो कि सोवियत यूनियन में हुआ। Due to the tyranny of Stalin Stalin की टिरेनी क्या होती है? तानाशाही। स्टेलिन की तानाशाही की वजह से समाजवाद असफल हो गया रूस में। इन रिसेंट ईयर्स हाल के वर्षों में the novel has been used to compare new movements that overthrow heads of corrupt and oppressive governments that use violent and dictatorial methods to remain in power. तो इन रिसेंट ईयर्स हाल के वर्षों में the novel यानी ये जो नॉवल है Animal Farm has been used प्रयोग किया गया है टू कंपेयर तुलना करने के लिए न्यू मूवमेंट्स नए आंदोलनों की that overthrow जो कि उठाकर फेंक देते हैं, जो कि हटा देते हैं हेड्स जो मुखिया होते हैं of corrupt and oppressive governments corrupt भ्रष्ट ऑप्रेसिव अत्याचारी गवर्नमेंट्स शासन। जो भ्रष्ट और अत्याचारी शासन के हेड होते हैं, उनको उठाकर फेंक देते हैं। That use violent and dictatorial methods to remain in power जो कि that use जो कि प्रयोग करते हैं वॉयलेंट हिंसक एंड डिक्टेटोरियल तानाशाही मेथड्स तरीके to remain in power means सत्ता में बने रहने के लिए।
एनिमल्स एज बोल्शेविक रिवॉल्यूशनरीज तो इस नॉवल में एनिमल्स को जो दिखाया गया है, वो बोल्शेविक रिवॉल्यूशनरीज की तरह दिखाया गया है। जो क्रांतिकारी थे रूस में 1917 में जो बोल्शेविक क्रांति हुई थी तो उन क्रांतिकारियों की तरह ही एनिमल्स को दिखाया गया है। The Bolsheviks came to power Bolshevik सत्ता में आए under the leadership of Leon Trotsky. Leon Trotsky की लीडरशिप में, उनके नेतृत्व में बोल्शेविक सत्ता में आए in the Russian revolution of 1917 जो रूस की क्रांति हुई 1917 में। दे वर लेटर ओवरथ्रोन बाद में उनको हटा दिया गया by the tyranny of Stalin Stalin की तानाशाही के द्वारा who put millions of the Bolsheviks to death जिसने कि लाखों बोल्शेविक लोगों को, क्रांतिकारियों को मौत के घाट उतार दिया। ऑरवेल्स नॉवेल ऑरवेल का जो नॉवेल है ये Animal Farm is a political allegory ये एक राजनीतिक एलेगरी है। एलेगरी को आप एलेगरी ही बोल रहे हैं क्योंकि हिंदी में तो इसके लिए दृष्टांत कथा या रूपक ये शब्द प्रयोग होते हैं। मैंने आपको बता दिया कि एलेगरी होती क्या है, जहाँ के जो कैरेक्टर्स होते हैं कहानी के वो सिंबल्स होते हैं, वो किसी और को सिंबलाइज करते हैं। तो ये एक पॉलिटिकल एलेगरी है, एक राजनीतिक एलेगरी है इन विच जिसमें कि द फार्म एनिमल्स जो फार्म के जानवर हैं प्ले द रोल्स भूमिका निभाते हैं of the Bolshevik revolutionaries Bolshevik क्रांतिकारियों की। दे ओवरथ्रो वो उठाकर फेंक देते हैं एंड आउस्ट और बाहर कर देते हैं the owner of the manor farm manor farm के मालिक को इन द वे उसी तरीके से द बोल्शेविक्स ओवरथ्रू जिस तरीके से बोल्शेविक्स ने हटाया था द ओल्ड सोवियत रेजिम पुराने सोवियत राज को under Nicholas second Nicholas second जो जार था, उसको हटाया था। लेटर बाद में the ideology of animalism animalism की विचारधारा like the ideology of communism साम्यवाद की विचारधारा के ही समान वॉज़ मैन्युपुलेटेड उसको मैनिपुलेट कर लिया गया, उसको तोड़ मरोड़ लिया गया एंड ट्विस्टेड ट्विस्ट मीन्स भी वो मैनिपुलेट होता है, तोड़ मरोड़ लेना। बाय इंडिविजुअल्स मीन्स व्यक्तियों के द्वारा like Napoleon and Stalin Napoleon और स्टेलिन की तरह। तो नेपोलियन तो वो सुअर है जो Animal Farm में है और स्टेलिन रूस के शासक थे। Who were in social and political power जो कि सामाजिक और राजनीतिक सत्ता में थे। यहाँ नेपोलियन एक तो नेपोलियन इसी नॉवल का कैरेक्टर है जो कि सुअर है, सत्ता में आ जाता है Animal Farm में। और नेपोलियन एक हिस्टोरिकल कैरेक्टर भी है जिससे आप परिचित होंगे। फ्रांस का तानाशाह था नेपोलियन बोनापार्ट, तो उसका रेफरेंस भी हो सकता है ये। The novel highlights how a utopian society is made impossible by the corrupting nature of the very power necessary to create it. तो the novel highlights, ये नॉवल दिखाता है हाउ कि कैसे अ यूटोपियन सोसाइटी, यूटोपिया एक, यूटोपिया भी एक नॉवल है जिसमें एक ऐसे सोसाइटी का वर्णन किया गया है जहाँ सब कुछ अच्छा होता है। और यूटोपिया का मतलब होता है एक ऐसी सोसाइटी जहाँ सब कुछ अच्छा होता है लेकिन वो सोसाइटी इस दुनिया में नहीं है, ऐसा समाज दुनिया में नहीं है। तो हालाँकि ऐसा समाज बनाया जा सकता है लेकिन क्यों नहीं बन पाता? The novel highlights, novel ये दिखाता है how a utopian society की, कैसे एक यूटोपियन सोसाइटी, आप इसको कह सकते हैं आदर्शवादी समाज, is made impossible, असंभव कर दिया जाता है बाय the corrupting nature, भ्रष्ट नेचर की वजह से, ऑफ the very power, उसी पावर की, उसी सत्ता की भ्रष्ट प्रवृत्ति की वजह से, नेसेसरी टू क्रिएट it, जो आवश्यक होती है उसको बनाने के लिए। यानी एक नया समाज बनाने के लिए आपको पावर की आवश्यकता होती है और वही पावर जब करप्ट हो जाती है, जब भ्रष्ट हो जाती है, तो वो समाज की स्थापना असंभव हो जाती है। एक आदर्शवादी समाज की स्थापना के लिए आपको शक्ति की आवश्यकता होती है, लेकिन वही शक्ति, वही सत्ता जब भ्रष्ट हो जाती है तो समाज, उस समाज की स्थापना असंभव हो जाती है। The overriding theme of the novel, यानी ओवरराइडिंग थीम जो और दूसरी थीम है नॉवल की, इज द फेमस कोट, वो एक प्रसिद्ध कोट है, एक प्रसिद्ध कहावत है या एक प्रसिद्ध कथन है बाय लॉर्ड एक्टन, जो कि लॉर्ड एक्टन का है। पावर टेंड्स टू करप्ट, यानी जो शक्ति है वो करप्ट करती है, वो भ्रष्ट करती है, and absolute power corrupts absolutely, और जो सार्वभौमिक सत्ता होती है, यानी एब्सोल्यूट पावर होती है जिसके ऊपर किसी का कोई कंट्रोल नहीं होता, वो एब्सोल्यूट पावर होती है, वो इंसान को एब्सोल्युटली करेक्ट करप्ट कर देती है, पूरा ही करप्ट कर देती है, संपूर्ण सत्ता संपूर्ण रूप से भ्रष्ट कर देती है। अगर आपके पास सत्ता है तो आप भ्रष्ट हैं, और अगर आपके पास संपूर्ण सत्ता है तो आप संपूर्ण रूप से भ्रष्ट हो जाते हैं।
Napoleon as Stalin Napoleon का जो कैरेक्टर है इस नॉवेल में, जो सुअर बाद में राजा बनता है, रूलर बनता है Animal Farm का, वो स्टेलिन का कैरेक्टर है। The events and characters in Animal Farm, events घटनाएँ, कैरेक्टर्स पात्र, in Animal Farm, Animal Farm में पैरेलल, वो मतलब बराबर हैं, साम्यता रखते हैं। The early history of the Soviet Union, Soviet Union के प्रारंभिक इतिहास से साम्यता रखते हैं। Orwell makes this clear, Orwell इसको क्लियर करता है, इसको दिखाता है, स्पष्ट करता है। In the case of the head pig, जो मुख्य सुअर है उसके केस में नेपोलियन, जिसका नाम नेपोलियन है, whom he directly connects to Stalin, जिसको वो डायरेक्ट रूप से सीधे सीधे तौर पर स्टेलिन से जोड़ता है। He models Napoleon after Joseph Stalin, उसने यानी जॉर्ज ऑरवेल ने जो नेपोलियन का कैरेक्टर गढ़ा है, जो बनाया है, वो बिल्कुल जोसेफ स्टालिन के जैसा बनाया है। Who sets up dictatorship, जो कि तानाशाही की स्थापना करता है, बाय यूजर्पिंग पावर, यूजर्प मीन्स हथिया लेना, शक्ति को हथिया कर, थ्रू फॉल्स प्रोपेगेंडा, झूठे दुष्प्रचार से। प्रोपेगेंडा क्या होता है? दुष्प्रचार होता है, झूठे दुष्प्रचार से वो सत्ता को हथिया लेता है। थ्रेट्स, धमकियाँ देकर, एंड इंटिमिडेशन, और लोगों को धमकाकर, डराकर। इंटिमिडेशन क्या होता है? लोगों को डराना, धमकाना। ओल्ड मेजर एज लेनिन, जो बूढ़ा मेजर है वो कौन है? लेनिन है। Major the oldest boar in the Manor Farm who inspired the farm animals for a rebellion against man is based upon both Karl Marx and Lenin. तो जब हमने बात की थी मेजर की, वो उसी ने तो सभा बुलाई थी प्रारंभ में, तो वो उसका जो कैरेक्टर है वो या तो कार्ल मार्क्स से मिलता है या लेनिन से मिलता है, क्योंकि कार्ल मार्क्स ने ही साम्यवाद का सिद्धांत दिया था। जो आइडियोलॉजी है साम्यवाद की या मार्क्सवाद की या समाजवाद की, जो आइडियोलॉजी है वो कार्ल मार्क्स की दी हुई है। तो जो ओल्ड मेजर है उसको हम कार्ल मार्क्स से भी कंपेयर कर सकते हैं, ये मान के सक, मान सकते हैं कि वो कार्ल मार्क्स को सिंबलाइज करता है, या फिर हम ये भी मान सकते हैं कि वो लेनिन को सिंबलाइज करता है। Snowball as Trotsky, Snowball a white boar in the Manor Farm is an allegory to Leon Trotsky. तो जो स्नोबॉल है वो लियोन ट्रॉट्स्की का सिंबल है, वो भी रूस का रूलर था। He wins over most animals and genuinely works for the good of the farm. तो ये जो स्नोबॉल है वो बहुत ईमानदारी से काम करता है, जेन्युइनली सिंसियरिटी से काम करता है, निष्ठा से काम करता है, ईमानदारी से काम करता है for the good of the farm, farm के जो जानवर हैं उनकी भलाई के लिए। And devises plans to set up an equal society, और वो एक योजना बनाता है एक आ, समाज की स्थापना की जो कि इक्वल होगा, जो कि समान होगा, सभी के समान अधिकार होंगे। बट र्यूमर्स आर स्प्रेड, लेकिन अफवाहें उड़ाई जाती हैं अगेंस्ट हिम, उसके खिलाफ, and he is chased away, और उसको भगा दिया जाता है फ्रॉम the farm, farm से बाय नेपोलियन, नेपोलियन के द्वारा। Squealer as the Russian paper Pravda, रूस का एक न्यूज़पेपर था जो कि स्टालिन के सारी चीज़ों को, सारी बातों को जस्टिफाई करता था। आप ने देखा होगा, अपने यहाँ भी आप देखते हैं कि कुछ राजनीतिक पार्टियाँ अपना अपना समाचार पत्र निकालती हैं खुद का और उसमें अपनी बातों को, अपनी पॉलिसीज़ को जस्टिफाई करती हैं। तो ऐसे ही रूस में एक न्यूज़पेपर था जो कि स्टालिन के सारे कामों को जस्टिफाई करता था। तो जो स्क्वीलर है यहाँ पर एक कैरेक्टर है। अब Animal Farm में न्यूज़पेपर तो नहीं दिखा सकते, कोई प्रिंटिंग प्रेस तो नहीं लगी हुई Animal Farm में, तो वहाँ एक कैरेक्टर है स्क्वीलर जो कि सिंबलाइज करता है उस न्यूज़पेपर को जो रूस में स्टालिन की पॉलिसीज को जस्टिफाई करता था। Squealer as the Russian paper Pravda. Squealer a small fat poker, ये भी एक छोटा सा मोटा सा सुअर है। Serves as Napoleon's public speaker, वो नेपोलियन का पब्लिक स्पीकर आप कह सकते हैं प्रवक्ता है, उसके बिहाफ पे बोलता है, नेपोलियन के बिहाफ पे। Like the Russian paper Pravda he manipulates the language, यानी जैसे कि रूस का न्यूज़पेपर था प्रावडा, वो मैनिपुलेट करता है लैंग्वेज को, भाषा को तोड़ता मरोड़ता है, तथ्यों को भी तोड़ता मरोड़ता है, to excuse, justify and praise all of Napoleon's actions. तो नेपोलियन के जितने भी एक्शंस हैं, जितने भी कार्य हैं, उनको जस्टिफाई करता है, उनको सही ठहराता है, उनकी तारीफ करता है Squealer. He represents all the propaganda, तो स्क्वीलर रिप्रेजेंट करता है वो सारे प्रोपेगेंडा को। प्रोपेगेंडा क्या होता है? प्रचार प्रसार, अपनी पॉलिसीज का प्रचार, उनको सही ठहराना, वो प्रोपेगेंडा होता है। Stalin use to justify his own heinous actions, जो कि स्टालिन ने यूज किए थे अपने सारे, हेनस क्या होता है? बहुत बुरे, एक्शंस कार्य, जो जितने भी बुरे कार्य किए थे स्टेलिन ने, उनको जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने इस न्यूज़पेपर को लगाया हुआ था। ये उनका मुखपत्र था। वैसे ही स्क्वेलर सारे कार्य जो कि नेपोलियन करता है उनको जस्टिफाई करता है। Humans as Hitler and western powers, तो इसमें जो दूसरे ह्यूमंस हैं, जो और कैरेक्टर्स हैं इस नॉवल में, वो उनमें से कुछ हिटलर को और वेस्टर्न पावर्स को जस्ट सिंबलाइज करते हैं। Mister Jones represents Nicholas second of Russia. तो मिस्टर जोन्स जो कि मैनर फार्म के मालिक थे, वो रिप्रेजेंट करते हैं निकोलस सेकंड को, रूस के जो जार थे क्रांति से पहले, जार निकोलस सेकंड, तो उनको रिप्रेजेंट कौन करता है, उनको सिंबलाइज कौन करता है, mister Jones. The deposed tsar, depose यानी जिनको हटाया गया, डिपोज मीन्स हटाना, जो जार क्रांतिकारियों ने जिन जार को हटाया उनका नाम निकोलस सेकंड था। Who had been facing severe financial hardships, who had been facing जो कि सामना कर रहे थे सीवियर बहुत कठोर, फाइनेंशियल मीन्स आर्थिक, हार्डशिप्स कठिनाइयों का, इन द डेज उन दिनों में, leading up to the 1917 revolution, जब 1917 की क्रांति हुई। मिस्टर फ्रेडरिक रिप्रेजेंट्स हिटलर, तो इसमें जो एक और कैरेक्टर हैं मिस्टर फ्रेडरिक, जो कि एक और फार्म के ओनर हैं, वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, हिटलर को, एंड his Nazi party, और उनकी नाजी पार्टी को। जर्मनी का तानाशाह था हिटलर, तो और उसकी पार्टी नाजी पार्टी थी in general. Mister Pilkington represents the western power such as Britain and the US. तो जो दूसरे ह्यूमन कैरेक्टर हैं मिस्टर पिल्किंगटन, वो भी एक फार्म के ओनर हैं, वो रिप्रेजेंट करते हैं वेस्टर्न पावर्स को, जो पश्चिमी शक्तियाँ थीं जिनमें के ब्रिटेन और यूएस यानी कि अमेरिका। मोसेस एंड डॉग्स, और मोसेस जो कि रेवन है, Moses is a raven, Moses एक कौआ है, हु रिप्रेजेंट्स जो कि रिप्रेजेंट करता है the role of the church in Russia, उस रोल का, उस भूमिका का जो कि रूस में चर्च ने निभाई थी। Dogs are the animals who give protection to Napoleon. Dogs जो हैं वो जानवर हैं जो कि नेपोलियन को प्रोटेक्शन देते हैं, नेपोलियन को सुरक्षा देते हैं। They represent the Red Army and NKVD. तो डॉग्स वो जानवर हैं जो कि नेपोलियन को सुरक्षा देते हैं और वो रिप्रेजेंट करते हैं रेड आर्मी को और एनकेवीडी को। तो ये जो लाल सेना और ये जो एनकेवीडी है, एनकेवीडी ये एक रशियन नाम है और उस, उसकी शॉर्ट फॉर्म है रशियन नाम की, और इंग्लिश में इसको बोला जाता है पीपल्स कमिजरेटियर और फॉर इंटरनल अफेयर्स। ये जो संस्था थी इसने बहुत सारे लोगों को मरवाया था और जो रेड आर्मी है ये तो इनकी सुरक्षा में थी ही नेपोलियन की मतलब स्टालिन की सुरक्षा में। यहाँ पर जो डॉग्स हैं जैसे वो नेपोलियन की सुरक्षा करते हैं, नेपोलियन वो सुअर है जो कि रूल करता है Animal Farm पर, जैसे कि स्टालिन ने किया था रशिया में। तो और ये जो डॉग्स हैं वो उन लोगों को, उन विरोधियों को काटते हैं, जो भी नेपोलियन के विरोधी होते हैं उनको वो डॉग्स काटते हैं। ऐसे ही जो रेड आर्मी थी और जो एन के वी डी थी, यानी कि पीपल्स कमिजरे कमिजेरिएट फॉर इंटरनल अफेयर्स, ये उन लोगों को मारते थे जो भी स्टालिन के खिलाफ होते थे। Conclusion, the the allegory that the novel employs allows for interpretation on a political level. तो हम कह सकते हैं कि जो Allegory इस नॉवल में एम्प्लॉय की गई है, जो इस नॉवल में यूज़ की गई है, उसके पॉलिटिकल इंटरप्रिटेशंस हो सकते हैं। उसको राजनीतिक लेवल पर, राजनीतिक स्तर पर उसकी इंटरप्रिटेशन की जा सकती है, उसकी व्याख्या की जा सकती है। तो ये आंसर था। और आप चाहें तो इतना ही लिख सकते हैं और आप चाहें तो इसको थोड़ा और बड़ा कर सकते हैं। आप के लिए मेरी सलाह यह है कि आप एक बार रशियन रिवॉल्यूशन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए, हिस्ट्री की किसी किताब से चाहे पढ़ लीजिए। और इस आंसर को और बड़ा करने के लिए आप जैसे कि कॉन्फ्लिक्ट था ट्रोट्स्की और स्टालिन के बीच में, आप उसके बारे में पढ़िए और उसको अपने आंसर में इंक्लूड कर लीजिए। और द ग्रेट पर्ज ट्रायल्स थे जो कि ये जो जिसकी अभी बात हुई थी, एन के वी डी, इसने किए थे ट्रायल्स, ग्रेट पर्ज यानी कि जो भी विरोधी थे उनका सफाया किया गया था। पर्ज माने होता है सफाई करना, तो वो उनको आप पढ़ सकते हैं, उन ट्रायल्स के बारे में पढ़ सकते हैं कैसे उनका सफाया किया गया। और एक डिसएग्रीमेंट था, जो तीन लोग थे, स्टालिन, चर्चिल और रूजवेल्ट, इन्होंने एक सभा बुलाई थी और तेहरान में हुई थी वो कॉन्फ्रेंस सन 1943 में।
तो आप उसके बारे में यहाँ रेफरेंस दे सकते हैं कि कैसे उन्होंने एक प्लान बनाया, एक एक आप कह सकते हैं एक कॉन्स्पिरेसी थी, उनका एक प्लॉट था कि कैसे हम दुनिया को तीन भागों में बांट लें आपस में। बहुत सारी घटनाएँ हैं इतिहास की जो कि इस नॉवल पर अप्लाई होती हैं और आप उनको अपने आंसर में इंक्लूड कर सकते हैं अगर आप इसको और इलेबोरेट करना चाहें, इसको और बड़ा करना चाहें। इसके साथ ही मैं ये वीडियो यहाँ समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।